भारतीय खेल मंत्रालय ने रविवार 24 दिसंबर 2023 को बड़ा फैसला लिया है, जिसमें रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया की नई बॉडी को सस्पेंड कर दिया गया है। दरअसल 21 दिसंबर 2023 को WFI के इलेक्शंस हुए थे, जिसमें भाजपा सांसद बृजभूषण सिंह के करीबी संजय सिंह नए प्रेसिडेंट के रूप में चुने गए थे। संजय सिंह के अध्यक्ष बनने के बाद भारतीय पहलवान साक्षी मलिक ने कुश्ती छोड़ने का फैसला लिया था। वहीं बजरंग पुनिया और गूंगा पहलवान ने भी साक्षी का साथ देते हुए अपना पद्मश्री पुरस्कार लौटाने का ऐलान किया था। यहां तक कि बजरंग पुनिया ने प्रधानमंत्री आवास के बाहर फुटपाथ पर अपना पुरस्कार और एक खत रखकर छोड़ दिया था। हालांकि इसे पुलिस ने बाद में हटा दिया था। बता दें कि ये विवाद 11 महीनों से चला आ रहा है। दरअसल संजय सिंह की जीत के बाद WFI ने 28 दिसंबर से उत्तर प्रदेश के गोंडा में जूनियर नेशनल चैंपियनशिप टूर्नामेंट कराने का ऐलान किया था। बता दें कि गोंडा भाजपा सांसद बृजभूषण का संसदीय क्षेत्र है। बात करें अगर WFI की नई टीम पर चल रहे कार्रवाई के पीछे के वजह की, तो बता दें कि रेसलर्स ने बृजभूषण पर सेक्सुअल हैरेसमेंट का आरोप लगाया था, जिसके कारण खेल मंत्रालय के WFI की नई टीम पर कार्रवाई शुरू की गई। बता दें कि खेल मंत्रालय के इस निर्णय पर साक्षी मलिक की मां कृष्णा मलिक ने खुशी जाहिर की है। उन्होंने कहा कि मेरी बेटी कुश्ती से संन्यास लेने के फैसले पर दोबारा विचार करेगी। इसके अलावा प्रधानमंत्री के घर के बाहर फुटपाथ पर पद्मश्री रखकर आए पहलवान बजरंग पुनिया ने भी सम्मान वापस लेने की बात कही है। मंत्रालय के इस फैसले पर पुनिया ने कहा कि बहन बेटियों के साथ अत्याचार हुआ है। जब हम मेडल जीतते हैं तो देश के होते हैं, कोई जात पात नहीं देखते, एक साथ एक थाली में खाते हैं। फेडरेशन खिलाड़ियों की मदद के लिए होती है, ना कि उन्हें परेशान करने के लिए। बृजभूषण ने हर राज्य में अपने लोग रखे हुए हैं, हमारी सच्चाई उनके सामने नहीं दिखाई गई। पहलवान तिरंगे के लिए खून पसीना बहाते हैं, सैनिकों और खिलाड़ियों से ज्यादा मेहनत कोई नहीं करता। हमें देशद्रोही कहा गया, हम देशद्रोही जैसे नहीं हैं। हमें जीतने पर पुरस्कार मिला था, हम उसे वापस ले सकते हैं, हम सम्मान वापस भी ग्रहण करेंगे। वहीं दूसरी ओर खेल मंत्रालय द्वारा लिए गए एक्शन पर संजय सिंह ने क्या कुछ कहा, आइए बताते हैं। उन्होंने कहा कि खेल मंत्रालय ने जो भी निर्णय लिया है मैं इसका स्वागत करता हूं, मगर मैं इस फैसले से आश्चर्यचकित हूं। मैं खेल मंत्रालय से इस बारे में पूछूंगा। उन्होंने आगे कहा कि मैंने कहीं भी पहलवानों का कोई अपमान नहीं किया। मैं गोंडा जिले के नंदिनी नगर स्पोर्ट्स स्टेडियम में 3 दिवसीय नेशनल कुश्ती चैंपियनशिप का आयोजन करना चाहता था, ताकि अंडर 15 और अंडर 20 के बच्चों का साल बर्बाद ना हो और वह कुश्ती चैंपियनशिप में हो जाए। ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Shabd Sanchi के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।